Hello friends,
Welcome to Quant Study.
आज हम करने जा रहे हैं QUADRATIC EQUATIONS का पार्ट टू।
शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा हम Facebook और INSTAGRAM पर भी एक्टिव हैं। जल्दी से हमें हर जगह फॉलो कर लीजिए और किसी भी अपडेट को मिस मत कीजिए।
तो ये रहा पहला क्वेश्चन। ये पिछली जो पार्ट वन के बेस जो करवाया था उसके बेसिस पर एक क्वेश्चन है, इसे आपको सॉल्व करना है और मुझे आंसर कमेंट सेक्शन में इसका पोस्ट करके बताइए। आज हम करेंगे नेक्स्ट नए टाइप के क्वेश्चन जो दिखने में तो आसान होंगे पर उनमें भी थोड़ी सी वेरिएशन होगी, कुछ ना कुछ ऐसी ट्रिक होगी जिसकी वजह से मैंने आपको वो क्वेश्चन प्रेजेंट किया होगा।
तो शुरू करने से पहले मैं आपको एक बहुत ही अहम डिफरेंस बताने जा रहा हूँ। इस चीज़ को हमेशा ध्यान में रखना QUADRATIC EQUATION को सॉल्व करते हुए। पहला कंसेप्ट है y square is equals to sixteen. अगर ऐसी चीज़ आई, second y is equals to under root sixteen, दूसरा ऐसा क्वेश्चन आए। आपको लग रहा होगा देखने में कि दोनों के आंसर सेम है, y square is equals to sixteen, जब स्क्वायर जो है वो इस तरफ जाएगा तो अंडर रूट सिक्सटीन ही बन जाएगा, पर ऐसा नहीं है। y square is equals to sixteen में आपका आंसर आएगा y is equals to plus four and minus four. कैसे, ये चीज़ मैं आपको अभी प्रूव कर देता हूँ। Y की वैल्यू प्लस फोर तो आपको पता ही होगी कैसे आई, माइनस फोर भी मैं आपको अभी प्रूव कर देता हूँ। Y की वैल्यू अगर माइनस फोर होगी तो माइनस फोर का स्क्वायर भी तो सिक्सटीन ही होगा, ठीक है, माइनस फोर का स्क्वायर भी सिक्सटीन होगा। तो जब भी ऐसी फॉर्म होगी यानी y के साथ स्क्वायर लगा होगा और इक्वल्स टू सिक्सटीन होगा तो हमारा, अ, y की रूट्स आएंगे प्लस फोर और माइनस फोर। वहीं दूसरी तरफ अगर y के साथ कोई स्क्वायर नहीं होगा, जबकि सिक्सटीन पे यानी कि कोई भी एक ऐसा परफेक्ट स्क्वायर उसके ऊपर अंडर रूट लगा होगा तो y की वैल्यू सिर्फ और सिर्फ प्लस फोर आएगी। Y की वैल्यू माइनस फोर नहीं आ सकती, क्योंकि अगर हम यहाँ पे माइनस इंट्रोड्यूस करने की कोशिश करेंगे तो वो इमेजिनरी टर्म बन जाएगी, ठीक है। तो इमेजिनरी टर्म क्या है उससे हमें कोई लेना देना नहीं है, बस आपको बस ये चीज़ याद रखनी है, y के साथ स्क्वायर लगा होगा तो दो रूट्स होंगी, एक प्लस की एक माइनस की, और y के साथ अगर स्क्वायर नहीं होगा, सामने वाली टर्म पे अंडर रूट लगा होगा तो सिर्फ प्लस की वैल्यू आएगी, ठीक है। अब शुरू करते हैं हमारा आज का सेशन।
तो सबसे पहले ये क्वेश्चन आ गया x is equals to four, y square is equals to sixteen. आप कहोगे ये तो कितना आसान क्वेश्चन है भाई, x की वैल्यू हमें पता है फोर है और y स्क्वायर स्क्वायर रूट करेंगे तो y की वैल्यू फोर आ जाएगी, फोर, फोर तो दोनों के हो गए तो x इक्वल्स टू वाई हो गया, पर ऐसा नहीं होगा। देखिए आपको पता है y square equals to sixteen है तो यानी y की वैल्यू फोर तो आएगी आएगी, पर साथ में y की वैल्यू माइनस फोर भी आएगी। जब भी आपको y square is equals to sixteen दिया तो y की वैल्यू प्लस फोर माइनस फोर दोनों आएगी। अब x की वैल्यू है फोर, y की वैल्यू है फोर और माइनस फोर, तो देख सकते हैं फोर और फोर, x का फोर और y का फोर कंपेयर किया बराबर है, x का फोर y का माइनस फोर कंपेयर किया, x का फोर बड़ा है, तो आ जाएगा x is greater than equals to y। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
Three x square minus twenty three plus forty equals to zero, three y square minus eight y plus four equals to zero. अब आपको पता है, आपने लास्ट टाइम जो फर्स्ट पार्ट वन में हमने क्वेश्चंस किए थे उसमें एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर के साथ कोई भी कोफिशिएंट नहीं था, सिंपली था x square minus something plus something is equals to zero, y square plus something minus something is equals to zero, उनके साथ कोई कोफिशिएंट नहीं था। पर इन वाले केसेस में इसके साथ एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर के साथ कोफिशिएंट आ रहा है। तो क्वेश्चन हम वैसा ही करेंगे, बस एंड में हम बिल्कुल बिल्कुल लास्ट में हम थोड़ी सी चेंजेस लाएंगे। तो क्वेश्चन हमने वैसे ही शुरुआत की, हमने देखा पहले पहले वाले पार्ट को लिया three x square minus twenty three plus forty equals to zero को लिया, हमें पता है माइनस प्लस है, रूट्स होंगी प्लस प्लस। नेक्स्ट स्टेप में हमने क्या किया, फोर्टी और थ्री की मल्टीप्लिकेशन की, ठीक है। इस बार थ्री के साथ भी मल्टीप्लिकेशन होगी क्योंकि मैंने आपको बताया था ए और सी की मल्टीप्लिकेशन होती है, जो बेसिक QUADRATIC EQUATION है ना उसमें ए और सी होते हैं ना कोफिशिएंट्स, उनकी मल्टीप्लिकेशन होती है। वही हमने की है, forty into three forty into three आया, फोर्टी को तोड़ा हमने फोर इंटू टेन में और फोर को टू इंटू टू किया, टेन को फाइव इंटू टू किया, हमारे पास ये चीज़ आ गई। अब आपने देखा कि सेंटर नंबर है आपके पास ट्वेंटी थ्री जो कि है ऑड, तो यानी आपको प्लस प्लस है, एडिशन करनी है और आपको जो एडिशन करके नंबर बनाने हैं वो ऑड नंबर बनाना है। तो ऑड नंबर कैसे बनता है, इवन और ऑड के कॉम्बिनेशन में। तो आप क्या करोगे कि ऑड नंबर साइड पे रखना है, रखना ही रखना है और इवन नंबर आपको एक बनाना है। तो इवन नंबर हमने सबसे पहले चलो हमने लगा लिया कि two into two into two को हमने एक साइड ले लिया, आठ आ गया, और फाइव इंटू थ्री फिफ्टीन को हमने एक साइड ले लिया, तो फिफ्टीन आ गया ऑड नंबर, एट आ गया इवन नंबर, इवन नंबर। अगर हम इनको ऐड करेंगे हमारे पास ट्वेंटी थ्री बनेगा, बिल्कुल बनेगा। तो हमारे पास फैक्टर्स आ गए फिफ्टीन और एट, क्योंकि हमने पहला जो अटेम्प्ट मारा उसी से हमारा इवन नंबर ट्वेंटी ऑड नंबर बन गया जो कि था ट्वेंटी थ्री। तो रूट्स क्या होंगी, मैंने ये बताया था आपको, सिंबल्स प्लस प्लस है, रूट्स आ गई फिफ्टीन और एट। पर अभी आपका क्वेश्चन खत्म नहीं हुआ, मैंने आपको बताया था ना एंड में हम थोड़ी सी चेंजेस लाएंगे। वो चेंजेस क्या हैं, एक्स स्क्वायर के साथ या वाई स्क्वायर के साथ जो भी कोफिशिएंट होगा, जो हमने ये सारी रूट निकाली उस कोफिशिएंट को हम इनके डिनोमिनेटर में डाल देंगे। यानी कि हमारे पास आ गया रूट एक्स स्क्वायर के साथ जो कोफिशिएंट था वो थ्री था, तो रूट में फिफ्टीन के नीचे थ्री आ गया और दूसरी रूट थी एट, उसके नीचे भी थ्री आ गया। तो हमारे पास three x square minus twenty three plus forty की रूट्स आ गए प्लस फाइव और प्लस एट बाई थ्री। अब आते हैं सेकंड इक्वेशन पे, सेम हमने स्टेप लिए प्लस प्लस, क्योंकि माइनस प्लस है इक्वेशन में तो प्लस प्लस आ गए हमारे रूट्स, ठीक है। Two into two into three, क्योंकि फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व बनाना है तो फोर को हमने टू इंटू टू लिख दिया सीधा सीधा ही। इवन नंबर बनाना है, एट वाई एक इवन नंबर है, इवन प्लस इवन का कॉम्बिनेशन आएगा, सिक्स और टू बना दिया। सिक्स और टू के बाद हमने अब लास्ट स्टेप क्या करना है कि सिक्स और टू को हमने थ्री से डिवाइड करना है। सिक्स और टू को थ्री से डिवाइड करने के पास हमारे पास आ गया प्लस टू और प्लस टू बाई थ्री, इतने x के रूट ऊपर हैं, y के रूट ये रहे। अब हमें इनको कंपेयर कैसे करना है मैं आपको ये भी सिखा देता हूँ। हमने लिखे x के रूट, y के रूट। मैंने आपको बताया था किसी एक नंबर को पकड़ना है और उसको बाकी के दो से कंपेयर करना है। हमने फाइव को पकड़ा और टू से कंपेयर किया। फाइव को टू से कंपेयर करने में पता चला कि x बड़ा है y से। अब एट बाई थ्री को पकड़ा और टू से कंपेयर किया। अब इसको कैसे कंपेयर करना है, देखिए जैसे मैंने आपको रेशियो बताया था ना, फ्रैक्शनल रेशियो को नॉर्मल रेशियो में कैसे कन्वर्ट करना है, हमने वही करना है। x को हमने एट बाई थ्री मान लिया और रेशियो करके y को हमने टू मान लिया। अब फ्रैक्शनल रेशियो में क्या होता था, हम क्रॉस मल्टीप्लाई करते थे नॉर्मल बनाने के लिए, वही चीज़ हमने की है। जब क्रॉस मल्टीप्लाई होगा, थ्री जो है वो टू के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा और टू के नीचे तो वन ही डिनोमिनेटर है, तो वन एट से मल्टीप्लाई होकर एट ही रहेगा। तो हमारे पास आ गया x is to y equals to eight is to sixteen, तो हमें सिक्सटीन नहीं सॉरी सिक्स, तो हमें दिख रहा है एक्स जो है वो वाई से बड़ा है। तो इसको कंपेयर करने पर भी हमारा क्या आ गया, x is greater than y. वैसे ही हम फाइव और टू बाई थ्री को कंपेयर करेंगे, जो डिनोमिनेटर का है वो जाके फाइव के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये बन जाएगा x is to Y आ जाएगा फिफ्टीन इज टू टू, तो x इसमें भी बड़ा है। और फाइनल जो पार्ट है एट बाई थ्री और टू बाई थ्री को जब आप कंपेयर करोगे उसमें भी x बड़ा ही आएगा, तो हमारे पास आंसर आ जाएगा x is greater than equals to y. अच्छा, अब इस टाइप के सारे क्वेश्चन आपने ऐसे ही करने हैं, जो नॉर्मल रूट्स निकालनी है वो वैसे ही करने थे, ठीक है, और एंड में जाके आपने बस डिनोमिनेटर डाल देना जो भी एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर का कोफिशिएंट होगा। अब नेक्स्ट आती है ट्रिक्स। ये ट्रिक्स क्या है, मैंने आपको सबसे स्टार्टिंग में क्या कहा था कि आप इक्वेशन के सिंबल्स और रूट्स, उनसे रूट्स के सिंबल निकालने का रिलेशन बताया था। क्यों बताया था उसका यूज़ मैं आपको अब बताऊंगा। कुछ क्वेश्चंस होते हैं जिनको आपको सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, वो वैसे के वैसे ही आंसर आ जाता है। जैसे कि ये रहा क्वेश्चन आपके सामने, x square plus forty five x plus five hundred equals to zero, y square minus five y plus six equals to zero. अब आपको पता है जब x की बात करेंगे तो प्लस प्लस में रूट्स क्या आ जाएंगे, रूट्स के सिंबल आ जाएंगे माइनस माइनस, और वाई स्क्वायर की बात करेंगे तो माइनस प्लस के रूट के सिंबल क्या आ जाएंगे, प्लस प्लस। तो आप देख सकते हो कि ऊपर x के दोनों नेगेटिव हैं और y के दोनों पॉजिटिव हैं, तो हम बिना सॉल्व किए ही ये चीज़ कह सकते हैं कि y is greater than equals to x। वैसे ही रहा ये दूसरा तरीका, x square plus fifteen x minus fifty four equals to zero, y square minus nine y minus thirty six equals to zero. ऊपर वाले की यानी कि x की रूट्स आ गई प्लस माइनस, y की भी रूट्स आ गई प्लस माइनस। अब इसको कंपेयर करते हैं वन बाय वन। x का प्लस लिया, y के प्लस से कंपेयर किया, कुछ भी हो सकता है, ग्रेटर भी हो सकता है, लेस भी हो सकता है। x का प्लस लिया, y के माइनस से कंपेयर किया तो ऑब्वियसली x का प्लस बड़ा आ गया, ठीक है। तो एक में अभी हमें कंडीशन नहीं पता, दूसरे में x बड़ा आ गया। अब x का नेगेटिव लेते हैं, x का नेगेटिव लिया, y, y के पॉजिटिव से कंपेयर किया तो ऑब्वियसली बात है y बड़ा आ गया। ऊपर x बड़ा आ गया, नीचे y बड़ा आ गया, तो रिलेशनशिप कैनॉट बी स्टेब्लिश। अब आपने ये ट्रिक याद रखनी है कि जब भी c जो होता है ना coefficient a x square plus b x plus c में जो c होता है उससे पहले नेगेटिव साइन आ रहा होगा दोनों इक्वेशंस में, तो हमारा हमेशा रिलेशन कैन नॉट बी इस्टेब्लिश्ड ही आएगा। ठीक है, फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ, जो a x square plus b x plus c या माइनस सी, ठीक है, जो भी ये सी आता है ना, सी कोफिशिएंट जो है सी, इससे पहले अगर सिंबल नेगेटिव होगा दोनों इक्वेशंस में, एक्स की भी और वाई की भी, तो इनका सीधा सीधा रिजल्ट आएगा रिलेशनशिप कैन नॉट बी इस्टेब्लिश्ड। अब मैं दिखा देता हूँ आपको और कैसे कैसे टाइप के ऐसे आ सकते हैं। देखिए x square plus seventeen x minus nineteen equals to zero, nineteen से पहले माइनस आ रहा है, ठीक है, y square is equals to one ninety six. अगर आप वन नाइन्टी सिक्स को वाई स्क्वायर की तरफ लेके जाओगे तो ये कुछ ऐसा बन जाएगा y square minus one ninety six equals to zero. अब इसमें माइनस वन नाइन्टी सिक्स क्या है, सी ही है, इसमें बी वाली टर्म नहीं आ रही, ए वाई स्क्वायर तो आ गया ना, ए एक्स स्क्वायर के कम साथ कंपेयर कर सकते हैं। फिर आता है बी एक्स, बी एक्स वाली टर्म इसमें नहीं आ रही क्योंकि वाई स्क्वायर सीधा one minus one ninety six, C से पहले माइनस आ रहा है, तो ये भी कैन नॉट बी इस्टेब्लिश वाला ही होगा। नेक्स्ट में आइए, देखिए सिक्स से पहले माइनस है, सिक्सटीन से पहले, पहले माइनस है, तो ये भी कैन नॉट बी इस्टेब्लिश, ठीक है। और थर्ड में ये x square equals to four, y square equals to sixteen. आप कहोगे कि x square equals to four, x तो आ गया टू और वाई तो आ गया फोर, यानी कि वाई बड़ा है, पर ऐसा नहीं होगा, ठीक है। एक्स स्क्वायर के साथ आप जब फोर को एक्स स्क्वायर की तरफ लेके जाओगे तो x square minus four equals to zero बन जाएगा, y square minus sixteen equals to zero बन जाएगा। फोर से पहले भी माइनस है, सिक्सटीन से पहले, पहले भी माइनस है, तो हमारा रिलेशन आ गया, रिलेशन कैन नॉट बी इस्टेब्लिश्ड, ठीक है। अब ये रिवाइज करा देता हूँ मैंने आज तक, अ, क्योंकि अभी हमारा हो गया है ये जो QUADRATIC EQUATION का जो चैप्टर है ये खत्म हो चुका है, इसके ऊपर कोई कंसेप्ट नहीं है, इसके ऊपर कोई मुश्किल क्वेश्चन नहीं आएगा, ठीक है। तो मैं आपको रिवाइज करा देता हूँ हमने पहले पार्ट में और इस पार्ट में मिला के अभी तक क्या पढ़ा है। हमने सबसे पहले पार्ट में पढ़ा था कि इक्वेशन की जो सिंबल है उसका रूट्स के सिंबल के साथ क्या रिलेशन आएगा। फिर मैंने आपको बताया था कि मल्टीप्लिकेशन को कैसे स्प्लिट करना है, वो जो ए और सी की मल्टीप्लिकेशन है उसको कैसे स्प्लिट करना है। फिर मैंने आपको बताया था कि मिडिल टर्म कैसे बनानी है, एडिशन या सब्ट्रैक्शन, क्या कब एडिशन आएगा, यानी वो जो प्लस प्लस अगर होंगी रूट्स तो एडिशन आएगा, प्लस माइनस होंगी तो सब्ट्रैक्शन आएगा। एक और चीज़ मैंने आपको बताई थी कि ऑड नंबर बनाने का क्या कॉम्बिनेशन है, इवन नंबर बनाने के क्या कॉम्बिनेशन है। और उसके बाद मैंने आपको बताया था कि ये सब करने के बाद फैक्टर जो आएंगे उसको कैसे फॉर्म करना है और इन दी एंड फैक्टर को हमें कैसे कन्वर्ट करना है, ठीक है। जो रूट है जब हमारे पास प्लस प्लस या माइनस माइनस होगी तो सीधा सीधा ही हमें पता चल जाएगा कि उसमें हमें फैक्टर्स को कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं होगी, सीधा हम प्लस प्लस या माइनस माइनस लगा देंगे। पर जो प्लस माइनस वाला केस है उसमें हमें देखना पड़ता है कि प्लस किसके साथ आएगा, माइनस में किसके साथ आएगा, तो उसमें मैंने आपको कन्वर्ट करना सिखाया था, ठीक है। और, अ, इन दी एंड मैंने अभी अभी आपको ये बताया कि अगर एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर के साथ कोफिशिएंट होगा तो उसको रूट में कैसे यूज़ करना है। और इसी के साथ हमारा ये जो चैप्टर है ये ख़त्म होता है।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you.